नमस्कार, मैं Satyendra Kumar, government ITI college Bansi district Banda में टीचर हूं और आप सभी छात्रों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel ITI 360 degrees में। आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको Cochin shipyard लिमिटेड में वैकेंसी आई हुई है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंटरप्राइजेस की ये जो है कंपनी है। Cochin shipyard, बहुत आप लोगों ने नाम इसका बहुत सुना होगा। शिपयार्ड मतलब जो है जहाज़ में डील करती है, तो उसमें ये वैकेंसी आई हुई है। आईटीआई के छात्रों के लिए भी वैकेंसी है। तो क्या है उसकी शर्तें और कहाँ पर है वैकेंसी, क्या प्रोसेस है पूरी, तो मैं सारी कुछ जानकारी इसमें, साथ में सैलरी तो इसमें अच्छी है, पर और भी चीज़ें हैं, मैं आपको जो है इसमें जो है आपको मार्गदर्शन गाइड भी करूँगा कि किन छात्रों को जाना चाहिए, किन छात्रों को नहीं नहीं जाना चाहिए, सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो आप लोग जो है वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नोटिफिकेशन में नोटिफिकेशन नंबर देख सकते हैं, और जो यहाँ पर जो है सिलेक्शन जो है वो वॉक इन सिलेक्शन है। वॉक इन मतलब आपको जाना पड़ेगा, कोई ऑनलाइन फॉर्म नहीं है। वहाँ पर एक डेट दी हुई है, वहाँ पर जाना पड़ेगा और वहाँ पर जो है टेस्ट के जो प्रोसीजर है, पहले रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद आगे का सिलेक्शन होगा। वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। बस आपको ये मैं बता देना चाह रहा हूँ कि जो छात्र इसमें इंटरेस्टेड हैं वो यहाँ पर सी एस एल जो Mumbai ship repairing unit Mumbai में है, वहाँ पर आप लोगों को वॉक इन सिलेक्शन है, मतलब वहाँ जाना पड़ेगा आप लोगों को। तो जो मुंबई के आसपास के छात्र हैं, महाराष्ट्र के छात्र हैं, उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है। पर बाकी भी बच्चे इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि इसमें जो है ये थ्री ईयर के लिए रखा गया है, तो आगे भी इसकी वैकेंसी आती रहती है। तो अगर आप लोग तीन साल के लिए रोज़गार पा जाते हैं किसी गवर्नमेंट कंपनी में और वहाँ से आपका एक्सपीरियंस मिल जाता है, तो आप दूसरी कंपनी में बहुत अच्छे से सेलेक्ट हो जाएंगे, ऐसे ही आपको रख लिया जाएगा। तो वहाँ का एक्सपीरियंस भी बहुत मायने रखता है। तो तीन साल तो आपको वहाँ रखा जाएगा, अच्छा काम करेंगे तो आगे भी रखा जाएगा, मगर वहाँ का एक्सपीरियंस बहुत आप लोगों के काम आएगा। तो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। प्रेफर मैं उन छात्रों को नहीं करूंगा जो मुंबई से बहुत ज़्यादा दूर रहते हैं, और मैं प्रेफर करूंगा मुंबई के आसपास के छात्र इसमें रह, जो है जाएं। पर सभी छात्र इस नोटिफिकेशन को ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों को समझ में आएंगी और फ्यूचर में आप लोगों के काम भी आएंगी वो सारी चीज़ें। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं। तो ये जो पहली वाली ए वन जो है ये आप लोगों को डिप्लोमा के लिए है, दूसरा जो है ए टू है ये भी डिप्लोमा के लिए, तीसरा जो है क्वालिटी इंस्पेक्शन एट ये भी डिप्लोमा के लिए, ये भी डिप्लोमा के लिए क्वालिटी इंस्पेक्शन ए फाइव है ये भी डिप्लोमा के लिए, थ्री ईयर डिप्लोमा लिखा हुआ है वहाँ पर। फिर ए सिक्स जो है वो भी डिप्लोमा के लिए। ए सिक्स के बाद यहाँ पर आप लोग जाएंगे तो बी आ जाता है। तो बी में बात करें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं फैब्रिकेशन असिस्टेंट वेल्डर की जगह है। पोस्ट कितनी है, पोस्ट छः हैं। और क्या चाहिए आपको, सीनियर सेकेंडरी लेवल सर्टिफिकेट चाहिए, मतलब ट्वेल्थ आप लोगों को पास होना चाहिए। और यहाँ पर जो है आईटीआई आपका होना चाहिए और आईटीआई जो है वो वेल्डर ट्रेड से आप लोगों का होना चाहिए। बाकी बात करें कि minimum three year post qualification experience होना चाहिए, मतलब वेल्डर से आपको तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए या फिर ट्रेनिंग होनी चाहिए किसी भी इस ट्रेड से संबंधित किसी भी और इंडस्ट्री में। कम्युनिकेशन स्किल आपकी अच्छी होनी चाहिए और हिंदी और मराठी की बहुत अच्छी आप लोगों को पकड़ होनी चाहिए। और experience in M I G welding, M I G welding में आप लोगों का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये आईटीआई वालों के लिए वैकेंसी है। उसके बाद आउटफिट के लिए आउटफिट असिस्टेंट, जिसमें आप लोगों का जो फिटर फिटर अगर कोई पाइप से किया हुआ है तो फिटिंग पाइप की वैकेंसी है। और साथ में यहाँ पर और भी वैकेंसी है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फिटिंग पाइप और प्लम्बर के लिए। तो फिटिंग पाइप और प्लम्बर के लिए पोस्ट है, छः पोस्ट हैं। पास क्या क्या होना चाहिए आपको, सीनियर सेकेंडरी लेवल सर्टिफिकेट होना चाहिए, मतलब ट्वेल्थ पास होना चाहिए, आईटीआई होना चाहिए, आईटीआई वो फिटर पाइप में या फिर प्लम्बर में होनी चाहिए। यहाँ पर भी minimum three year post qualification experience होना चाहिए, ट्रेनिंग और good communication English good communication skill होनी चाहिए और हिंदी मराठी की अच्छी पकड़ होनी चाहिए। और भी यहाँ पर पोस्ट है और यहाँ पर आप लोग जो है पोस्ट देख सकते हैं, ये भी एक पोस्ट है और यहाँ पर भी जो है आईटीआई के बच्चे जा सकते हैं, यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हैं। सीट मेटल वर्कर और पाइप फिटर बल, इन लोगों को जो है वो प्रेफरेंस दिया जाएगा। और भी यहाँ पर सेमी स्किल्ड में है, यहाँ पर तो आईटीआई की ज़रूरत है नहीं। तो ये जो तीन पोस्ट हैं यहाँ पर मोरिंग एंड स्कॉफोल्डिंग और असिस्टेंट और आउटफिट असिस्टेंट, तो इन और जो है फैब्रिकेशन असिस्टेंट, तो इन तीन चीज़ें बी, सी और डी के लिए आईटीआई के बच्चे जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। और भी इसमें क्या शर्तें हैं, क्या प्रोसेस है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। पन यहाँ पर पंद्रह से सत्रह फरवरी आप लोग जो है वहाँ जाके इंटरव्यू देंगे। और कहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जाना आपको Cochin shipyard limited Mumbai ship repairing unit. और यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरा जो पता देख सकते हैं मुंबई का है ये। तो यहाँ पर आप लोगों को जाना है और पंद्रह फरवरी से लेकर सत्रह फरवरी के बीच में जाना है। पर किस पोस्ट के लिए कब जाना है उसका जो है नीचे एक विवरण और दिया है, तो वो डिटेल में मैं आपको और बता दूंगा। फिलहाल और भी चीज़ें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, कैटेगरी वाइज वैकेंसी देख सकते हैं। तो बी में वेल्डर में कैटेगरी वाइज वैकेंसी देख सकते हैं आप लोग जो है जनरल की वैकेंसी जो है वेल्डर के लिए पाँच हैं और एक वैकेंसी जो है ओबीसी के लिए है। और यहाँ पर आउटफिट असिस्टेंट जिसमें पेपर सॉरी फिटर और प्लम्बर के लिए इसमें पाँच वैकेंसी जनरल और एक वैकेंसी जो है वो ओबीसी के लिए है। ऐसे यहाँ पर डी वाला देख सकते हैं, इसमें भी vacancy general, S C, S T और ओबीसी के लिए है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि आप लोगों का कौन पीरियड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कितना होगा, तो मैक्सिमम पीरियड जो होगा वो तीन साल के लिए आपको यहाँ पर रखा जाएगा और इस यूनिट पर आप लोगों को जो है वो रखा जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं कि आप लोगों को सैलरी कितनी मिलने वाली है, तो यहाँ पर आप लोग देख देख सकते हैं कि बी और सी के लिए जो सैलरी है वो यहाँ पर आप लोग पहले साल जो आपको जो मतलब सैलरी मिलने वाली है वो तेईस हज़ार तीन सौ मिलेगी, फिर चौबीस हज़ार मिलेगी, फिर चौबीस हज़ार आठ सौ मिलेगी। और जो आप लोगों को अगर एक्स्ट्रा वर्क करेंगे तो उसका कंपनसेशन उनचास सौ रुपये, पाँच हज़ार रुपये और इक्यावन सौ रुपये ये मिलेगा। तो कुल मिला के आप लोगों की सैलरी वो लगभग लगभग यहाँ पर आप लोग इन दोनों को जोड़ लेंगे तो आपकी सैलरी लगभग तीस हज़ार के करीब करीब हो जाएगी। तो तीस हज़ार के करीब करीब आप लोगों को जो है वो सैलरी मिलेगी आईटीआई वाले बच्चों के लिए, क्योंकि बी और सी वाले पोस्ट में आप लोग जो है अप्लीकेबल रहेंगे। फिर आगे बात करें एज की, तो एज आपकी जो होनी चाहिए वो आपकी अपर लिमिट यहाँ पर डिसाइड किया गया है कि तीस साल होनी चाहिए और यहाँ पर सत्रह फरवरी 2022 तक आपकी तीस साल हो जानी चाहिए। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो यहाँ पर दिया है, आप लोग पढ़ सकते हैं। फिर मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर जो है टेस्ट होगा, तो टेस्ट जो होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट होगा और डिस्क्रिप्टिव टाइप भी हो सकता है और हिंदी और इंग्लिश इंग्लिश की वो होगी। और यहाँ पर आप लोग जो है और भी चीज़ें देख सकते हैं। तो जो पोस्ट वाइज है वो अलग अलग है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, जैसे ये आप लोग आईटीआई के बच्चे हैं उनको ये वाली चीज़ देखनी है कि आप लोगों का जो पार्ट ए में आपका जो रिटन टेस्ट होगा उसके पार्ट ए में आप लोगों के 20 परसेंट जो है आईटीआई का मार्क्स आएंगे और ऑब्जेक्टिव टेस्ट जो होगा उसमें जो है तीस परसेंट मार्क्स मिलेंगे और एक प्रैक्टिकल का आप लोगों का टेस्ट होगा उसका पचास परसेंट मार्क्स रहेगा। तो आप लोगों का टोटल इस प्रकार हंड्रेड परसेंट मार्क्स में से आप लोगों के अगर तैंतीस परसेंट मार्क्स आएंगे तो उसके बाद आपको जो है वो मेरिट लगाई जाएगी आगे। तो ऐसे करके आप लोगों का जो है इसमें सिलेक्शन होना है। तो ये बात हो गई और इस वाले पोस्ट को तो आप लोग देख सकते हैं। बाकी एप्लीकेशन की बात करें तो आपको जो है एप्लीकेशन तो जो है देना नहीं है, डायरेक्ट आप लोगों को क्या करना है वहाँ पर जाके वॉक इन इंटरव्यू करना है। यहाँ पर आप लोग और चीज़ पढ़ सकते हैं क्योंकि यहाँ पर थोड़ा बहुत लिखा हुआ है, मैं आपको नीचे कर देता हूँ कि application meeting meeting requirement shall be extend walk in selection on date. तो आपको डेट और टाइम पे जाना है। तो डेट और टाइम की बात करें तो बी और सी वाले और बी सी और डी में भी जा सकते हैं आईटीआई वाले। तो मेन फोकस मेरा बी और सी पे है, तो इसमें आप लोग जो है सोलह फरवरी को साढ़े नौ बजे से तीन साढ़े नौ बजे से स्टार्ट होगा, तीन पी एम तक होगा। तो ये साढ़े नौ बजे आप लोग जो पहुंच जाएं, नौ बजे ही पहुंच जाएं। तो जो छात्र मुंबई के आसपास के हैं, मुंबई में रहते हैं, तो वो इस जॉब के लिए प्रेफर मैं करूँगा कि वो लोग जा सकते हैं। जो बहुत दूर के हैं तो वो इस जॉब के लिए ना जाए, मैं तो यही प्रेफर करूँगा। और यहाँ पर बाकी चीज़ें आप लोग और भी चीज़ें पढ़ सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं इस आपको क्या क्या लेके जाना है, तो यहाँ पर क्या क्या लेके जाना है तो ये आप लोग देख सकते हैं कि एनेक्सर फॉर्म जो एप्लीकेशन फॉर्म लेके जाना है।
और साथ में self attested copy of Aadhaar card ले के जाना है। और यहाँ पर और भी चीज़ें दी हैं, एजुकेशन की, डेट ऑफ बर्थ की और एक्सपीरियंस की, कास्ट की, डिसेबिलिटी अगर आपके हैं, विकलांग हैं तो उसका सर्टिफिकेट की सेल्फ अटेस्टेड कॉपी लेके जानी है। अगर आप एक्स सर्विस मैन है तो सर्विस बुक, डिस्चार्ज स्लिप, ये सारी चीज़ें लेके जानी है। और यहाँ पर आप लोग ये, ये देख सकते हैं कि R T P C R या फिर जो है रैपिड एंटीजन टेस्ट, मतलब जो है आपको कोरोना की जांच करा के जानी है और आपका जो है टू डोज का जो है सर्टिफिकेट लेके जाना है। अगर आपके वैक्सीनेशन हो चुका है तो दोनों डोज का आप लोग सर्टिफिकेट लेके जाएं। तो सारे सर्टिफिकेट रख लें, उसमें एडिशनल में आप लोग जो है R T P C R या एंटीजन टेस्ट करा के जाएं और कोरोना के दोनों डोज का सर्टिफिकेट डाउनलोड करके उसका प्रिंट करा के लेके जाएं। तो ये चीज़ इसमें मेन है। और भी रिजर्वेशन है, आप लोग पढ़ सकते हैं। तो ये जो एज पर सेंटर गवर्नमेंट का जो रिजर्वेशन रहता है वही इसमें है। और यहाँ पर और भी चीज़ें लिखी हुई हैं कि आप लोग मेन तो यहाँ पर और भी चीज़ें लिखी हुई हैं, जैसे वही है R T P C R या एंटीजन टेस्ट आप लोगों को करा के रखना है। तो यही मेन मेन बात है। तो जो मुंबई के आसपास के छात्र हैं वो यहाँ पर जा सकते हैं और जो दूर के छात्र हैं उनके लिए मैं यही कहूँगा कि आप लोग जो है यहाँ पर मत जाइए, क्योंकि वॉक इन इंटरव्यू है और इस समय जो है काफ़ी दूर भी जो छात्र हैं उसके, तो कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पे नौकरी है ये। बाकी डिसीजन आप लोगों को लेना है, आप लोगों का जो है नौकरी करने के इच्छुक हैं तो आप लोग कहीं भी जा सकते हैं। आशा करते हैं इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।